हेलो हाय नमस्कार, मैं आपका सूरज सर स्वागत करता हूं आज की सेशन में। आज हम ट्वेल्थ क्लास के Mathematics का चैप्टर पढ़ने वाले हैं 15, जो है नाम सर्कल्स। ये चार चैप्टर ऐड हुए हैं आपके New Syllabus में, 13, 14, 15 और 16। तो वी आर स्टार्टिंग चैप्टर 15। बाकी Math का पूरा कोर्स अगर आपको चाहिए तो रिकॉर्डेड फॉर्म में 100 आवर्स से ज़्यादा का लेक्चर, साथ में नोट्स और पीडीएफ आपको हमारे ऐप में मिल जाएगा। वहाँ से आप जाके विजिट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर आपके पास 10 दिन का भी समय है तो आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। बाकी WhatsApp एंड telegram channel तो आप जानते ही हैं, जो बिल्कुल फ्री है, जहाँ ज्वाइन किया जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए, आज हम CIRCLE के बारे में पढ़ेंगे। बेसिकली CIRCLE होता क्या है, बहुत बेसिक में आपको लेके आते हैं और बहुत बेसिक जानकारी आपके पास होगा कि नॉर्मली जो है अगर हम एक CIRCLE को ड्रॉ करते हैं, हालांकि परफेक्ट CIRCLE नहीं है ये तरीके से, अगर एक CIRCLE को ड्रॉ करते हैं तो उसमें क्या होता है, वहां पर देखिए एक सेंटर होता है। अब इस सेंटर में आपके कहीं भी चले जाइए एकदम इक्वल डिस्टेंस मिलेगा, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेडियस कहते हैं। ये सब के सब क्या है, रेडियस है। तो हम इतना सारा रेडियस तो नहीं दिखाएंगे इसमें, किसी एक रेडियस को दिखाएंगे और इसको हम आर से डिनोट करते हैं, जिसको रेडियस कहते हैं। और इसी को अगर इधर की ओर हम बढ़ा दें पूरा का पूरा, तो इसको हम डायमीटर बोलेंगे। व्यास हो गया, हिंदी में कहते हैं, त्रिज्या हो गया, यहाँ पर ये डी हो गया आपका। बट क्या इतना सफिशियंट है, इतनी जानकारी, दैट्स एनफ, क्या इतना ही हमें पढ़ना है? नहीं, इसमें हमें पढ़ना है CIRCLE के बारे में, CIRCLE का इक्वेशन क्या होता है, इसके ऊपर आएगा। चूंकि नया कंटेंट है, बिल्कुल आपके लिए फ्रेश है, तो उसको हम उसी तरीके से आपको हैंडल करके बताएंगे और समझाने की कोशिश करेंगे इसको, ठीक है। तो देखिए, आप मान के चलिए कि किसी भी CIRCLE को हम लेते हैं और उस CIRCLE में हम एक काम करते हैं कि देखिए इस तरीके से एक CIRCLE लेते हैं और ये इसका है सेंटर। इसके सेंटर में हम लोग कोऑर्डिनेट एक्सिस बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं? कोऑर्डिनेट एक्सिस बना लेते हैं। ये एक्स और ये वाई। बनाया जा सकता है कि नहीं बनाया जा सकता है, बोलिए? हाँ जी सर, बनाया जा सकता है। तो अगर ये बनाया जा सकता है तो यहाँ पर अगर ये जीरो और जीरो मान लो यहाँ पर, लेट बी सपोज, और यहाँ पर एक पॉइंट मान लूँ पी जिसका कोऑर्डिनेट है एक्स और वाई, बोलो मान सकता हूँ कि नहीं मान सकता हूँ? मान सकते हैं। इसका रेडियस मान लेते हैं आर। अब सिंपल से इक्वेशन आपको बताते हैं, आपने पढ़ा है इससे पहले चैप्टर स्ट्रेट लाइन में, ठीक है, कि कैसे दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस हम लोग फाइंड करते हैं जब उसके कोऑर्डिनेट्स दिए गए होते हैं। आया ना, बताइए। तो अगर मैं इन दोनों पॉइंट का जिक्र कर लूं कि ये पॉइंट ओ है और ये पॉइंट पी है, तो ऐसा नहीं लग रहा आपको कि कुछ इस तरीके का सिस्टम तैयार हो गया, पॉइंट ओ है, ये पॉइंट पी है, इसके पास है जीरो जीरो, इसके पास है एक्स वाई। अब इनके बीच का डिस्टेंस अगर मुझे ओपी फाइंड आउट करना हो तो ओपी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, रूट अंडर, है ना, क्या बोलते हैं, x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर रूट अंडर में। तो एक्स टू की जगह एक्स है, एक्स माइनस जीरो का square plus y minus zero का स्क्वायर।
यही होता है ना। और ओपी क्या है फिलहाल, आर है, तो आर इज इक्वल टू क्या आ गया, root under x square plus y square. अब क्योंकि यहाँ पर अंडर रूट है, इधर अंडर रूट नहीं है, अंडर रूट को हमें हटाना है, तो स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे हम लोग। जैसे ही दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे बन जाएगा आर स्क्वायर, ये बन जाएगा x square plus y square. That mean हमें एक इक्वेशन मिलता है x square plus y square is equal to R square. This is the equation, यहाँ लिखा है यहाँ पर, this is the required equation of this condition. इस कंडीशन में CIRCLE का ये इक्वेशन होगा, ठीक। अब यहीं पर अगर मान के चलिए इस, अ, अ, जो सेंटर दिया है, इस सेंटर का जो कोऑर्डिनेट है वो चेंज कर दिया जाए, कुछ भी मान लिया जाए, जैसे अकॉर्डिंग टू आप, आप योर सिलेबस, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग चले यहाँ पे, मान लीजिए एच और के मान लेते हैं जो कि फेमस है, एच मान लेते हैं एक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, के जो है वो वाई को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो लेट मी सपोज हमारा एक CIRCLE है, उस CIRCLE में हमारा जो सेंटर है, सेंटर का जो कोऑर्डिनेट है वो एच और के है। तो जो फॉर्मेट हमने अभी लिखा है R square is equal to क्या था, चलो एक काम करते हैं ऐसे, R square is equal to, uh, x, पूरा मैं डेराइव करके बताता हूँ, रुको कंफ्यूजन हो जाएगा कई बच्चों को। ये अपना CIRCLE है, ये अपना सेंटर है, और इसको हम लोग ऐसे बना देते हैं एक्स, ये वाई, इसका कोऑर्डिनेट बोल देते हैं एच और के। अच्छा जी, और इसको ले आते हैं पॉइंट एक्स और वाई, ये सेंटर सी हो गया, सी बोल सकते हैं, सी ही मान लीजिए। अब लेट मी सपोज यहाँ पर हमारे पास दो पॉइंट हो गए, ये हो गया सी, ये हो गया पी। पिछली बार ओ मैंने ले लिया था, कंफ्यूज मत होना, कुछ भी ले लो चलेगा। ये हो गया एच और के, ये हो गया एक्स और Y. Again we have to find the distance between point C and point P, right. तो अगर यहाँ पर हम लेते हैं C P is equal to root under, ये क्या हो जाएगा एक्स माइनस एच का स्क्वायर प्लस वाई माइनस के का स्क्वायर, है ना। तो यहाँ पर सी पी की वैल्यू ऑलरेडी हमने आर ले रखा है यहाँ पर, so R is equal to ये बन गया root under x minus h का स्क्वायर प्लस वाई माइनस के का स्क्वायर। स्क्वायरिंग बोथ साइड्स हमें मिलेगा R square is equal to x minus h का स्क्वायर प्लस वाई माइनस के का square. And this is the required equation, is this is the required equation of this condition of the CIRCLE. ठीक है, एक तो ये आपका हो गया।
अब आते हैं general equation of the circle पे आते हैं कि भाई जनरल इक्वेशन CIRCLE का क्या होगा। और देखिए आपका जो ये 15.1 है इसी पर चलेगा, find the equation of the circle, ये वो वो, इसमें तो एक दो 15.1 15.2 तो ऐसा ही आपका सोल्व हो जाएगा। जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया है खाली इस कॉन्सेप्ट को रखिए, सोल्व कीजिए, बात खत्म, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है हमारा, ठीक है, कुछ है ही नहीं। अब बचा जनरल इक्वेशन कैसे हम निकालते हैं CIRCLE का, उसका क्या कुछ हिसाब किताब होता है, कैसे करेंगे, वो अगले पार्ट में हम आपके लिए लेकर आएंगे। अभी छोटा सा पार्ट हमने बस इतना ही लाया था आपके लिए। हालांकि मैं आपको बता देता हूँ कोई विशेष नहीं है ये, लेकिन उसमें कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं। एक जनरल इक्वेशन हम लोग बनाएंगे, जनरल इक्वेशन डालने के बाद उसको एक एक वैल्यू को डालेंगे। अगर सेंटर सी है जीरो जीरो रहा तो क्या हुआ, अगर सेंटर एक्स एक्सिस एक्स एक्सिस पे हुआ तो क्या होगा, अगर सेंटर बाई एक्सिस टच कर रहा है तो क्या होगा, ये सारी चीज़ें आती है और कुछ क्वेश्चन है, राइट। तो ठीक है, बाकी कंटेंट आपको, आपको हमारे ऐप में मिल जाएगा जो हमारा कोर्स है। बाकी डेमो पर्पस के लिए बीच बीच में हम आपको देते रहते हैं, क्योंकि बहुत सारे नए नए स्टूडेंट हमें टच करते रहते हैं। तो मेरा मानना है कि जब तक आपको ये नहीं पता चलेगा कि सामने वाला कैसा पढ़ा रहा है, क्या उसका टीचिंग स्टाइल है, कैसे कुछ समझ में आ रहा है, तो कैसे आप हमें कनेक्ट कर पाएंगे। तो ये समझिए एक प्रमोशन टाइप का होता है जो हम देते रहते हैं और बताते रहते हैं। और इससे कुछ बच्चों आप देखिए इतना कंटेंट आपने देखा, आपको अच्छा लगा, कुछ सीखा आपने, ऐसे बहुत सारे अलग-अलग सब्जेक्ट का भी हमने दिया है, राइट। तो मिलेंगे एक नए कंटेंट नए अपडेट के साथ में, तब तक बेजोड़ मेहनत कीजिए और मेहनत ऐसा ऐसा नहीं कीजिए, Math में सारे फॉर्मूले को याद कर लीजिए, समय आपके पास बिल्कुल नहीं है, एग्जाम आपका नज़दीक है और केवल आपको मेहनत करना है। और लास्ट में ही कहूँगा, सड़क बनाने की कोशिश मत करो, बने हुए सड़क पर गाड़ी चलाओ। खुद से कंटेंट करोगे, सब करोगे, बहुत समय बीत जाएगा। रेडीमेड कंटेंट उठाइए, ऐप में जाइए, पढ़िए, बिंदास तरीके से आगे बढ़िए। Thank you so much, wish you all the best.